हेलो Python प्रोग्रामर्स, तो आज की इस वीडियो में हम लोग अपने Python कोड की मदद से एक बहुत ही अमेजिंग सा Cyber Security टूल बनाने वाले हैं। और इस टूल के अंदर हम लोग अपने सीक्रेट मैसेज को किसी भी इमेज के अंदर हाइड करके सेव कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक बार मैं पूरा इस टूल को यूज़ करके दिखा देता हूँ, फिर हम लोग अपने Python कोड की मदद से इस टूल को बनाना सीखेंगे। तो यहाँ पर देखिए टोटल चार बटन दिए गए हैं, open image, save image, hide data और शो डाटा। तो सबसे पहले हमें इमेज को ओपन करना होगा जिसके अंदर हमें सीक्रेट मैसेज को हाइड करना है। तो उसके लिए ओपन इमेज बटन पे क्लिक करना होगा। फाइल डायलॉग ओपन होकर हम लोग के सामने आ जाएगा। अब यहाँ से हम लोग किसी भी इमेज को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मान लीजिए मैंने इस इमेज को सिलेक्ट कर लिया है। अब बगल में हमें सीक्रेट मैसेज देना होगा, तो मैं यहाँ पर सीक्रेट मैसेज दे देता हूँ, please subscribe our channel Python station. यहाँ पर मैंने सीक्रेट मैसेज दे दिया है। अब हमें क्या करना है, इस सीक्रेट मैसेज को इस इमेज के अंदर स्टोर करना है। तो उसके लिए हमें हाइड डाटा बटन पर क्लिक करना होगा, लेकिन उससे पहले हम लोगों ने यहाँ पर कंडीशन लगाई हुई है, यानी कि अगर यहाँ पर आप लोग सीक्रेट की एंटर नहीं करते हैं तो यहाँ पर आपका डाटा इस इमेज के अंदर हाइड नहीं होगा। यहाँ पर मैं आपको करके दिखाता हूँ। देखिए इस पर किया तो पॉपअप मैसेज आ रहा है, please enter our secret key. तो ओके मैंने कर दिया। अब दूसरी कंडीशन मैंने लगाई है कि अगर सीक्रेट की गलत होता है तब भी ये मैसेज हाइड नहीं होगा। तो यहाँ पर मैं गलत सीक्रेट की एंटर कर देता हूँ और हाइड डाटा बटन पर क्लिक करता हूँ। तो देखिए यहाँ पर दिखा रहा है रॉन्ग सीक्रेट की। इसी तरह अगर मैं यहाँ पर सही सीक्रेट की डाल देता हूँ और हाइड बटन पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर दिखा रहा है your message is successfully hidden in a image, please save your image. यानी कि कह रहा है इस इमेज के अंदर ये सीक्रेट मैसेज हाइड हो चुका है, अब अपनी इमेज को आप लोग सेव कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं सेव इमेज पे क्लिक करता हूँ। जैसे क्लिक किया तो यहाँ पर मुझे दिखा रहा है image has been successfully saved. अब इसी सेम तरीके से हम लोग किसी भी एक इमेज के अंदर जो भी हिडन मैसेज है उसको रीड भी कर सकते हैं। कैसे रीड कर सकते हैं मैं यहाँ पर आपको वो भी करके दिखाता हूँ। तो किसी भी इमेज के अंदर हिडन मैसेज को रीड करने के लिए फिर से हमें सबसे पहले इमेज को ओपन करना होगा जिसके अंदर हमारा मैसेज हिडन है। तो इसी इमेज के अंदर हमारा मैसेज जो था हिडन था, तो इसको ओपन कर लेंगे। अब देखिए शो डाटा बटन क्लिक करने पे हमारा इसके अंदर मैसेज जो है वो शो हो जाएगा, लेकिन इतनी आसानी से नहीं होगा क्योंकि इसके अंदर भी मैंने कंडीशन लगाई है कि अगर सीक्रेट की अगर गलत रहेगा तब भी नहीं शो होगा। देखिए मैं गलत डाल देता हूँ, शो डाटा पर क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पर दिखा रहा है रॉन्ग सीक्रेट की। और यहाँ पर अगर कुछ नहीं डालता हूँ सीक्रेट की, इस पर क्लिक करता हूँ तो दिखा रहा है प्लीज़ एंटर सीक्रेट की। अब मैं यहाँ पर सही सीक्रेट की डाल देता हूँ। अब मैं जैसे इस पर क्लिक करूँगा तो इस इमेज के अंदर जो भी सीक्रेट की रहेगा देखिए हमें यहाँ पर शो हो गया। तो कुछ इस टाइप का हमारा टूल बनने वाला है। तो उम्मीद करता हूँ ये टूल आपको पसंद आ रहा होगा। आप चलिए चलते हैं अपने Python कोड एडिटर के अंदर। तो अभी मैं अपने पाईचार्म कोड एडिटर के अंदर आ गया हूँ और यहाँ पर हमें Cyber Security टूल बनाने के लिए टोटल फोर मॉड्यूल की ज़रूरत पड़ेगी। पहला मॉड्यूल है हमारा किंटर मॉड्यूल, दूसरा मॉड्यूल है हमारा पिल मॉड्यूल, तीसरा मॉड्यूल है हमारा ओएस मॉड्यूल और चौथा मॉड्यूल है हमारा स्टीग्नो मॉड्यूल। तो जल्दी से इन चारों मॉड्यूल को अपने स्क्रिप्ट के अंदर इंपोर्ट कर लेते हैं। पहला है हमारा किंटर मॉड्यूल, तो उसे इंपोर्ट कर लेते हैं। From tkinter import star. Star का मतलब होता है एवरीथिंग। सेकेंड है हमारा पिल मॉड्यूल, तो इसे भी यहाँ पर इंपोर्ट कर लेते हैं। तो उसके लिए लिखेंगे from PIL, P I L capital में रहेगा, और यहाँ पर लिखना है इंपोर्ट। तो यहाँ पर हमें दो चीज़ इंपोर्ट करनी होगी, इमेज और इमेज टी के फंक्शन। तो पहला है इमेज, कॉमा लगाएंगे, दूसरा है इमेज टी के। थर्ड मॉड्यूल है हमारा ओ एस मॉड्यूल, तो उसे भी डायरेक्टली यहाँ पर इंपोर्ट कर लेते हैं। ये तीनों मॉड्यूल हमारे Python में ऑलरेडी इनबिल्ड होता है, इसीलिए यहाँ पर इसको इंस्टॉल नहीं करना होता है। अब जो हमारा चौथा मॉड्यूल है स्टीग्नो मॉड्यूल, वो Python में इनबिल्ड नहीं होता है। तो सबसे पहले स्टीग्नो मॉड्यूल को हम लोग यहाँ पर इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए हमें टर्मिनल में जाना होगा और टर्मिनल में जाकर हमें लिखना होगा pip install stegano, S T E G A N O. इतना लिखने के बाद एंटर हिट करना है। जैसे एंटर हिट करेंगे दो तीन सेकंड के बाद आपका ये मॉड्यूल इंस्टॉल हो जाएगा। मैंने यहाँ पर पहले से इंस्टॉल कर रखा है, इसलिए मुझे यहाँ पर दिखा रहा है रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाइड। तो जैसे ही वाला भी मॉड्यूल आपका इंस्टॉल हो जाएगा, इसको भी यहाँ पर अपने स्क्रिप्ट के अंदर इंपोर्ट कर लीजिएगा। तो उसके लिए आपको यहाँ पर लिखना होगा from stegano, from stegano import. यहाँ पर हमें एक चीज़ इंपोर्ट करना होगा एल एस बी। इसी मॉड्यूल की मदद से हम यहाँ पर किसी भी इमेज के अंदर अपना सीक्रेट मैसेज हाइड कर सकते हैं। जो मेन मॉड्यूल है हमारा ये है स्टीग्नो मॉड्यूल। तो यहाँ पर हमने चारों मॉड्यूल को अपने स्क्रिप्ट के अंदर इंपोर्ट कर लिया है। अब चलिए विंडो बनाते हैं। तो विंडो बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, किंटर मॉड्यूल में से टीके क्लास को कॉल करना होगा और एक विंडो का नाम देना होगा। तो विंडो का नाम मैं देता हूँ विन, इक्वल टू लगाना है। अब यहाँ पर किंटर मॉड्यूल में से टीके क्लास को कॉल कर लेना है और लास्ट में मेन लूप फंक्शन चला देना है। अब मैं रन करता हूँ, देखिए हमारी छोटी सी विंडो बनकर तैयार हो जाएगी। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एक छोटी सी विंडो हमारी बनकर तैयार हो गई है। लेकिन हमें यहाँ पर इतनी छोटी विंडो नहीं चाहिए, हमें और बड़ी विंडो चाहिए। तो यहाँ पर हम दो काम करने वाले हैं, विंडो का साइज चेंज करेंगे और जो विंडो का बैकग्राउंड कलर है वो बाय डिफ़ॉल्ट वाइट रहता है, तो विंडो का बैकग्राउंड कलर भी हम यहाँ पर चेंज करेंगे। सबसे पहले विंडो का साइज चेंज कर लेते हैं। उसके लिए विंडो का नाम लिखना होगा विन, डॉट लगाना होगा और यहाँ पर ज्योमेट्री फंक्शन का यूज़ करना होगा। ज्योमेट्री फंक्शन के अंदर स्ट्रिंग में हमें विड्थ और हाइट देनी होती है। तो सबसे पहले विड्थ देनी होती है, तो विड्थ इसकी मैं देता हूँ सेवन हंड्रेड, बीच में स्मॉल एक्स लगाना है। अब इसकी हाइट देना है, तो हाइट इसकी मैं देता हूँ फोर एट्टी। यहाँ पर मैंने विंडो की साइज चेंज कर लिया है, इसी के साथ साथ विंडो का बैकग्राउंड कलर भी चेंज कर लेता हूँ। तो उसके लिए नेक्स्ट लाइन में आकर विंडो का नाम लिखना है विन, डॉट लगाना है और कॉन्फ़िग फंक्शन को यूज़ करना है। अब कॉन्फ़िग फंक्शन के अंदर हमें लिखना है बीजी यानी कि बैकग्राउंड इक्वल टू स्ट्रिंग में जिस भी कलर का आपको बैकग्राउंड कलर चाहिए वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। अभी के लिए मैं यहाँ पर इसका बैकग्राउंड कलर ब्लैक में देता हूँ। रन करके देख लेता हूँ।
तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो हमारी विंडो की साइज़ है वो भी चेंज हो गई है और बैकग्राउंड कलर भी यहाँ पर चेंज हो चुका है। अब यहाँ पर चलते हैं, इसके अंदर का काम करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर एक लोगो लगाएंगे। लोगो लगाने के लिए सबसे पहले आपको एक लोगो को डाउनलोड कर लेना है और इस फोल्डर के अंदर आकर आपको यहाँ पर इसको मूव कर लेना है लोगो को। इस फोल्डर को ओपन कैसे करना है, देखिए यहाँ पर आके राइट क्लिक करना है और नीचे आकर ओपन इन एक्सप्लोरर करना है। तो जैसे करेंगे जो भी आपका लोगो डाउनलोड हुआ रहेगा उसको कॉपी करके यहाँ पर इसको पेस्ट कर लेना है। मेन काम ये करना है, नहीं तो आपका लोगो नहीं लगेगा। तो मैंने यहाँ पर पहले से ये मूव कर रखा है, इसका नाम रखा है L G O dot P N G. अब लोगो को लगाना कैसे वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। यहाँ पर मैं एक कमेंट डाल देता हूँ लोगो। लोगो को लगाने के लिए देखिए क्या तरीका है। सबसे पहले एक ऑब्जेक्ट का नाम लिख लीजिए, ऑब्जेक्ट भी कह सकते हैं, वेरिएबल का नाम भी कह सकते हैं। तो वेरिएबल का नाम मैंने लोगो लिख दिया है। लोगो लगाने के लिए हम लोगों को फोटो इमेज फंक्शन का यूज़ करना होगा। तो यहाँ पर फोटो इमेज फंक्शन का यूज़ करेंगे। इसके अंदर हमें यहाँ पर देना होगा फाइल इक्वल टू और स्ट्रिंग में जो भी आपके फाइल का नाम रहेगा वो फाइल का नाम आप यहाँ पर देंगे। मेरे केस में फाइल का नाम है L G O dot P N G, तो यहाँ पर मैं स्ट्रिंग के अंदर लिखूंगा L G O dot P N G. इतना करने के बाद आपको नेक्स्ट आना है। लोगो आपका बिना लेबल के नहीं लगता है, तो यहाँ पर लेबल का भी यूज़ करना होगा, लेबल विजिट का। लेबल विजिट के अंदर आपको यहाँ पर सबसे पहले मास्टर देना होगा कि किसके अंदर आपको लेबल रखना है। तो लेबल हमें विंडो के अंदर रखना है, तो विंडो का नाम दीजिए विन, कॉमा लगाइए। अब यहाँ पर इमेज दीजिए, इमेज ये ऑप्शन होता है इमेज, इमेज इक्वल टू और जो आपका वेरिएबल का नाम था जिसके अंदर आप लोगों ने ये इमेज लोगो को ओपन किया है, तो वेरिएबल का नाम है लोगो, तो यहाँ पर दीजिएगा इमेज इक्वल टू लोगो, जो भी आपके वेरिएबल का नाम रहेगा वो आप यहाँ पर देंगे। इतना करने के बाद कॉमा लगाइए और यहाँ पे बॉर्डर दे दीजिए B D equal to zero. इतना करने के बाद इसको यहाँ पर प्लेस भी कर देना है। तो बाहर आइए, डॉट लगाइए और प्लेस मेथड का यहाँ पर आप लोगों को यूज़ कर लेना है। प्लेस मेथड के अंदर एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस देनी होती है, तो एक्स इसकी मैं दे देता हूँ 190, बीच में रखना है इसलिए उतने ज़्यादा उसको रखूँगा, कॉमा वाई एक्सिस देता हूँ, वाई इसकी मैं ज़ीरो रख देता हूँ। अब मैं इसको रन करके देख लेता हूँ मेरा लोगो लगा कि नहीं लगा। तो देखिए मेरा सक्सेसफुली लोगो विंडो के अंदर लग चुका है। इसकी जो डायमेंशन है वो सिक्सटी इंटू एट्टी की रेशियो है, यानी कि सिक्सटी विथ है, एट्टी हमारी हाइट है। अब इसके बगल में आप एक हेडिंग डालेंगे, जैसा आप लोगों ने स्टार्टिंग में देखा था। तो हेडिंग डालने के लिए हम लोग यहाँ पर लेबल विजिट का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले कमेंट डाल देता हूँ हेडिंग। हेडिंग के लिए हम लोगों को क्या करना होगा, लेबल विजिट का यूज़ करना होगा। तो लेबल विजिट का हम लोग यूज़ कर लेते हैं। और लेबल हमें किसके अंदर रखना है, विंडो के अंदर। तो विंडो का नाम हमने क्या दिया है, विन, कॉमा देंगे। अब सबसे पहले हम लोग टेक्स्ट देंगे, यानी कि जो हेडिंग का टेक्स्ट रहेगा वो क्या रहेगा, टेक्स्ट इक्वल टू जो भी आपको टेक्स्ट देना होगा स्ट्रिंग के अंदर देना है। तो यहाँ पर आप लोग कुछ भी नाम दे सकते हैं अपने टूल का। मैं यहाँ पर टूल का नाम देता हूँ Cyber Security.
तो मैं इसका टेक्स्ट दे देता हूँ Cyber Security. इसका मैंने टेक्स्ट दे दिया। इसी के साथ साथ मैं इसका बैकग्राउंड कलर, फोरग्राउंड कलर और फॉन्ट दूंगा। बहुत सारे ऑप्शन होते हैं जिनकी जिनकी यहाँ पर यूज़ होता है उसी का हम लोग यहाँ पर यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर मैं इसका फॉन्ट दे देता हूँ कि किस स्टाइल में हमारा ये टेक्स्ट दिखेगा। फॉन्ट को भी आपको स्ट्रिंग के अंदर देना है। तो फॉन्ट के बहुत सारे नाम होते हैं, मैं यहाँ पर इम्पैक्ट फॉन्ट का यूज़ करूँगा। एक स्पेस देने के बाद इसकी साइज़ दे देता हूँ थर्टी, फिर एक स्पेस देने के बाद इसको मैं दिखा देता हूँ बोल्ट में। फॉन्ट दे दिया, बाहर आया, कॉमा लगाया। अब इसी के साथ साथ मैं बीजी और एफ जी दे देता हूँ। बैकग्राउंड कलर, जिस भी बैकग्राउंड कलर को आपको चाहिए वही दीजिएगा। तो यहाँ पर मेरा विंडो का बैकग्राउंड ब्लैक है तो, तो मैं इसका भी बैकग्राउंड कलर भी ब्लैक रखूँगा। तो स्ट्रिंग के अंदर लिखूँगा ब्लैक, बाहर आया, कॉमा लगाया। फोरग्राउंड कलर दे देता हूँ F G equal to string के अंदर लिखूँगा रेड, यानी कि मुझे फोरग्राउंड कलर यानी कि टेक्स्ट का कलर जो है रेड में चाहिए, तो मैं इसका फोरग्राउंड कलर दे देता हूँ रेड में। इसको भी लास्ट में क्या कर दूंगा, प्लेस कर दूंगा। इसमें एक्स इसका दे देता हूँ टू सिक्सटी, कॉमा लगाया, वाई इसका दे देता हूँ मैं ट्वेल्व। रन करके इसको देख लेता हूँ। तो देखिए ये हमारा यहाँ पर हेडिंग भी लग गई है, लोगो भी लग गया। अब थोड़ा देखने में हमारा टूल अच्छा लगने लगा है। इसकी साइज़ आप लोग बढ़ा भी सकते हैं, जितना बढ़ाएंगे उतना टेक्स्ट आपका बड़ा होता चला जाएगा। फोर्टी अगर मैं कर देता हूँ तो देखिए हमारा जो टेक्स्ट है वो बड़ा हो गया है। तो अभी के लिए मैं इसको थर्टी कर देता हूँ। मैं आपको टूल बनाने का तरीका बता रहा हूँ, बाद में आप इसको अपने हिसाब से मॉडिफाई भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर फाइनली मेरा हेडिंग भी लग गया है। अब यहाँ पर हमें दो फ्रेम बनाना होगा, तो कैसे बनाना है वो भी मैं यहाँ पर बताता हूँ। सबसे पहले एक कमेंट डाल देता हूँ फ्रेम। तो ये पहला फ्रेम रहेगा, तो इसको लिख देता हूँ नाम फ्रेम वन। फ्रेम बनाने के लिए यहाँ पर फ्रेम विजिट का यूज़ करते हैं। देखिए अभी जो भी हम लोग फ्रेम वर्क कर रहे हैं वो सारा किंटर मॉड्यूल की मदद से कर रहे हैं। तो ये जो विजिट है, फ्रेम विजिट है, लेबल विजिट है, ये सब हमारा किंटर मॉड्यूल से आ रहा है। तो फ्रेम बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, देखिए फ्रेम बनाने के लिए यहाँ पर सबसे पहले फ्रेम का वेरिएबल का नाम दे दीजिए। तो मैं वेरिएबल का नाम एफ वन दे देता हूँ, इक्वल टू फ्रेम विजिट को कॉल कर लेता हूँ। अब फ्रेम को हमें विंडो के अंदर रखना है, तो सबसे पहले विंडो का नाम देना होगा विन, कॉमा लगाना है। अब फ्रेम की विड्थ देनी है, हाइट देनी है। तो विड्थ इसकी मैं दे देता हूँ। विड्थ हाइट इसलिए दे रहे हैं कि कितना बड़ा हमारा फ्रेम रहेगा। तो विड्थ इसकी मैं देता हूँ टू फिफ्टी, कॉमा इसी के साथ साथ मैं इसकी हाइट दे देता हूँ। तो हाइट इसकी मैं दे देता हूँ टू ट्वेंटी, कॉमा लगाएंगे। यहाँ पर मैं इसको भी बॉर्डर देता हूँ और बैकग्राउंड कलर देता हूँ। तो B D equal to five. जितना ज़्यादा आप बैकग्राउंड देंगे उतना ज़्यादा आपका फ्रेम का बैकग्राउंड, सॉरी फ्रेम का बॉर्डर जो है उतना मोटा हो जाएगा। कॉमा लगाइए, इसी के साथ साथ बैकग्राउंड कलर दे दीजिए। तो बैकग्राउंड कलर मैं देता हूँ B G equal to string में दे देता हूँ पर्पल कलर। जिस भी कलर का आपको चाहिए वो कलर का नाम आप स्ट्रिंग में दे सकते हैं। लास्ट में इसे क्या कर देना है, हमें प्लेस कर देना है। नीचे आएंगे, वेरिएबल का नाम लिखेंगे F one dot place method का यूज़ करेंगे।
एक्स इसका मैं देता हूँ फिफ्टी कॉमा वाई इसका मैं दे देता हूँ हंड्रेड। रन करके देख लेता हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमारा ये पहला फ्रेम बनकर तैयार हो गया है। इसी तरह सेकंड फ्रेम बनाएंगे इस, इसके बगल में। पहला फ्रेम हमारा रहेगा इमेज के लिए, दूसरा फ्रेम रहेगा मैसेज के लिए। तो एक काम इसके अंदर और करना होगा, फ्रेम के अंदर हमें लेबल भी देना होगा ताकि हमारा इमेज फ्रेम में आ सके। तो यहाँ पर हम लेबल भी बनाएंगे। तो सबसे पहले लेबल का यहाँ नाम दे देते हैं वेरिएबल का। तो लेबल के वेरिएबल का नाम देते हैं L F one equal to, अब यहाँ पर लेबल विजिट का यूज़ करेंगे। लेबल विजिट का यूज़ करने के बाद अब इस लेबल को हमें किसके अंदर रखना है, फ्रेम के अंदर रखना है। तो ध्यान से आप देखिएगा, इस लेबल को हमें फ्रेम के अंदर रखना है तो फ्रेम के वेरिएबल का नाम लिखना होगा। तो फ्रेम के वेरिएबल का नाम है एफ वन, कॉमा लगा दिए। इसका मैं बैकग्राउंड कलर देता हूँ B G equal to, background colour हमारा फ्रेम का और लेबल का सेम रहेगा पर्पल, तभी हमारा टूल जो है देखने में अच्छा लगेगा। इसको भी मैं प्लेस कर दूंगा। नेक्स्ट आऊँगा L F one dot place method का यूज़ कर रहा हूँ। अब इसमें मैं एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस देता हूँ तो एक्स इक्वल टू ज़ीरो रहेगा और वाई भी इसका ज़ीरो रहेगा। यहाँ पर मैंने लेबल लगा दिया है। अब इसी के साथ साथ हम यहाँ पर सेकंड भी फ्रेम बनाएंगे। तो यहाँ पर मैं कमेंट डालता हूँ फ्रेम टू, फ्रेम टू। तो सबसे पहले फ्रेम टू का वेरिएबल का नाम देते हैं F two equal to frame widget को कॉल करेंगे। अब इस फ्रेम को कहाँ पे रखना है, विंडो के अंदर रखना है, तो विंडो का नाम देंगे, कॉमा लगाएंगे। यहाँ पर इसकी सेम तरीके से विड्थ और हाइट देंगे, बॉर्डर देंगे और बैकग्राउंड कलर देंगे जैसे हमने फ्रेम वन में दिया था। तो सबसे पहले विड्थ दे देते हैं, विड्थ इक्वल टू इसकी विड्थ दे देते हैं three twenty, comma height, height इसकी मैं दे देता हूँ टू ट्वेंटी, कॉमा बॉर्डर इसका सेम रहेगा five, B D equal to five, comma और बैकग्राउंड कलर हमारा रहेगा वाइट कलर में, B G equal to white. अब इसको भी यहाँ पर हमें क्या करना है, प्लेस कर देना है। तो F two dot place method का यूज़ कर लेना है। इसका एक्स मैं दे देता हूँ थ्री थर्टी, कॉमा वाई इसका मैं देता हूँ हंड्रेड। अब इसमें भी हमें देखिए, पहले इसको मैं रन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए दो फ्रेम हमारा बनकर तैयार होगा। इसमें हमारा सीक्रेट मैसेज रहेगा, उसमें हमारा इमेज ओपन होगी। तो इमेज ओपन करने के लिए हमें, हमने इसके अंदर क्या दिया था, लेबल का यूज़ किया था, क्योंकि हमें यहाँ पर इमेज को ओपन करवाना है और यहाँ पर हमें टेक्स्ट लिखवाना है। तो इसीलिए इस फ्रेम के अंदर हम टेक्स्ट वेरिएबल का यूज़ करेंगे, सॉरी टेक्स्ट विजिट का यूज़ करेंगे। तो फ्रेम वन में हमने लेबल का यूज़ किया था क्योंकि इमेज ओपन कराना था। अब फ्रेम टू में हमने टेक्स्ट विजिट का यूज़ करना है क्योंकि फ्रेम टू में हमें टेक्स्ट लिखना है, सीक्रेट टेक्स्ट। तो यहाँ पर हम टेक्स्ट विजिट का यूज़ करेंगे। तो टेक्स्ट विजिट के वेरिएबल का नाम लिख लेते हैं टी एक्स टी Text one equal to text widget को कॉल कर लेते हैं। इस टेक्स्ट विजिट को हमें किसके अंदर रखना है? फ्रेम टू के अंदर रखना है। तो फ्रेम टू का नाम देंगे एफ टू, जो वेरिएबल का नाम है इसके वो दे देते हैं, कॉमा लगाएंगे, इसका फॉन्ट दे देते हैं, यानी कि जो भी हम टेक्स्ट लिखेंगे वो किस फॉन्ट में हमें दिखाई देगा। तो फॉन्ट इक्वल टू स्ट्रिंग के अंदर हम आपकी एरियल फॉन्ट का यूज़ करते हैं, एरियल, और इसकी साइज दे देते हैं फिफ्टीन, इसको भी हम रख लेते हैं बोल्ट में। और लास्ट में इसे क्या कर लेंगे, रैप कर देंगे। रैप इक्वल टू कैपिटल में लेटर में आपको लिखना है word, W O R D word, और इसे भी हम लोग प्लेस कर देंगे। तो वेरिएबल का नाम लिखेंगे text one dot place method का यूज़ कर लेंगे। एक्स इसका दे देते हैं ज़ीरो, वाई इसका दे देते हैं ज़ीरो, और इसी के साथ साथ हम लोग इसका विड्थ और हाइट भी देंगे। तो यहाँ पर विड्थ इसकी दे देते हैं, विड्थ इसकी मैं दे देता हूँ थ्री हंड्रेड टेन, और इसी के साथ साथ हाइट भी देनी होगी, तो हाइट इसकी मैं देता हूँ टू हंड्रेड टेन। अब मैं फाइनली इसको रन करके देख लेता हूँ। देखिए इसके अंदर हमारा टेक्स्ट विजिट, टेक्स्ट विजिट भी लग चुका है। अब देखिए इसमें कुछ भी टाइप करूँगा तो देखिए यहाँ पर टाइप हो रहा है, कुछ भी मैं टाइप कर रहा हूँ तो ये किसकी मदद से हो रहा है, टेक्स्ट विजिट की मदद से हो रहा है। तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या कर लिया, दोनों फ्रेम बनाकर तैयार कर लिया। पहले में इमेज ओपन होगी, दूसरे में सीक्रेट मैसेज टाइप होगा। क्लोज कर लिया। अब इसके नीचे हमें क्या करना है, जैसे आप लोगों स्टार्टिंग में लिखा देखे थे, यहाँ पर सीक्रेट की वाला बनाना है। तो पहले लेबल बनाएंगे, जैसे यहाँ पर हेडिंग के लिए बनाए थे उसके लिए यहाँ पर एक लेबल बनाएंगे और उसके नीचे एक सीक्रेट की एंटर करने के लिए बनाएंगे। कैसे बनाएंगे आप लोग देखते रहिए, समझ में आ जाएगा। सबसे पहले कमेंट डाल देते हैं कि कर क्या रहे हैं हम लोग, लेबल बना रहे हैं, label for secret key, label for secret key हम लोग बना रहे हैं। तो लेबल बनाने के लिए लेबल विजिट को कॉल करेंगे। लेबल को हमें किसके अंदर रखना है, विंडो के अंदर। तो विंडो का नाम लिखेंगे विन, कॉमा लगाएंगे, टेक्स्ट देंगे, टेक्स्ट इक्वल टू स्ट्रिंग के अंदर जो भी आपको टेक्स्ट देना है वो दे सकते हैं, एंटर पासवर्ड दे सकते हैं, एंटर सीक्रेट की दे सकते हैं, कुछ भी आप दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पर दे रहा हूँ एंटर सीक्रेट की, ये हमने टेक्स्ट दे दिया। अब इसी के साथ साथ इसका मैं फॉन्ट दे देता हूँ। तो मैं आपकी यहाँ पर डायरेक्टली इसका साइज दे दूंगा, फॉन्ट इक्वल टू स्ट्रिंग के अंदर लिख दूंगा टेन, यानी कि मैं इसका साइज दे दिया हूँ। कॉमा लगाया, इसका मैं बैकग्राउंड कलर देता हूँ, तो B G equal to string में बैकग्राउंड कलर रहेगा ब्लैक। कॉमा लगाए और फोरग्राउंड कलर देता हूँ, फोरग्राउंड का मतलब टेक्स्ट का colour, F G equal to string में टेक्स्ट का कलर मैं रख देता हूँ येलो। टेक्स्ट का कलर आप कुछ भी रख सकते हैं, बैकग्राउंड कलर कुछ भी रख सकते हैं, लेकिन जि-, जिस तरह मैं बना रहा हूँ वो थोड़ा देखने में अच्छा लगेगा। फाइनली इसको क्या कर देंगे हम लोग, प्लेस कर देंगे। तो डॉट लगाएंगे, यहाँ पर प्लेस मेथड का यूज़ करेंगे।
एक्स इसकी मैं दे देता हूँ टू सेवेंटी कॉमा वाई इसकी मैं दे देता हूँ थ्री थर्टी। फाइनली इसको रन करके देख लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर हमारा लेबल बनकर तैयार होगा। जो भी जिस टाइप की इस टाइप की अगर हेडिंग लगाना है तो लेबल विजिट का आपको यूज़ करना होगा। तो अब इसके नीचे हमें क्या करवाना है, सीक्रेट की एंटर करवाना है। तो उसके लिए हमें यहाँ पर एंट्री विजिट का यूज़ करना होगा। तो नेक्स्ट आएंगे, हेडिंग डाल देते हैं entry visit for secret key. तो सबसे पहले एंट्री विजिट के वेरिएबल का नाम लिख सकते हैं E equal to entry visit को कॉल कर लेते हैं। एंट्री विजिट हमें विंडो के अंदर रखना है तो विंडो का नाम लिख लेंगे विन, कॉमा लगाएंगे। अब इसके अंदर हमें दो तीन ऑप्शन और देने होंगे। तो सबसे पहले बॉर्डर देता हूँ B D equal to two comma font दे देता हूँ, यानी कि एंट्री विजिट में जो भी टेक्स्ट टाइप होगा, सीक्रेट की टाइप होगा, वो किस फॉन्ट में रहेगा वो दे देता हूँ। फॉन्ट इक्वल टू स्ट्रिंग में इसका नाम देता हूँ impact, impact ten bold, bold हो गया। और यहाँ पर आप कभी भी देखेंगे जब भी पासवर्ड एंटर होता है तो पासवर्ड शो नहीं होता है, उसकी जगह स्टार शो होता है। तो उसके लिए भी यहाँ पर एक ऑप्शन होता है, कॉमा लगाएंगे, यहाँ पर एक ऑप्शन होता है show, show equal to string में आपको यहाँ पर स्टार दे देना है। तो जो भी सीक्रेट की में एंटर होगा वो स्टार दिखेगा, वो सीक्रेट की आपको दिखेगा नहीं। मैं भी आपको यहाँ पर रन करके दिखाता हूँ तो समझ में आएगा। लास्ट में इसे क्या कर देंगे हम लोग, प्लेस कर देंगे। तो ई डॉट प्लेस मेथड का यूज़ कर लेंगे। एक्स इसका दे देता हूँ मैं टू फोर्टी फाइव कॉमा वाई इसका मैं दे देता हूँ थ्री सिक्सटी। इसको रन करके देख लेता हूँ। तो देखिए अब यहाँ पर जो भी मैं एंटर करूँगा वो हमें यहाँ पर शो नहीं होगा क्योंकि हमने शो वाला ऑप्शन दिया, उसकी जगह स्टार शो होगा। देखिए कुछ भी यहाँ पर मैं एंटर कर रहा हूँ उसकी जगह स्टार शो हो रहा है। तो इस तरह हमारा जो टूल है वो थोड़ा और अट्रैक्टिव दिखने लगता है, एडवांस दिखने लगता है। तो यहाँ पर हमारा ये काम हो गया। फाइनल काम हमें क्या करना है, चार बटन यहाँ पर बनाना है। तो हम यहाँ पर बटन बनाएंगे। कमेंट डाल दिया हमने बटन। तो टोटल हमें चार बटन बनाना है, open button, save button, hide button और शो बटन। तो कैसे बनाएंगे देखिए, एक बनाकर दिखाता हूँ, उसी तरह सेम चारों बनेंगे। तो सबसे पहले हमें ओपन बटन बनाना है, तो उसके वेरिएबल का नाम लिख देता हूँ open button, open button, open button. अब बटन कैसे बनेगा, बटन विजिट का यूज़ करके। बटन को विंडो के अंदर रखना है तो विंडो का नाम सबसे पहले देंगे। अब जो हमारे बटन का टेक्स्ट रहेगा वो क्या रहेगा, तो टेक्स्ट इक्वल टू स्ट्रिंग के अंदर जो भी बटन का टेक्स्ट रहेगा वो आप यहाँ पे टेक्स्ट दे सकते हैं। तो पहला बटन रहेगा ओपन इमेज, तो यहाँ पर टेक्स्ट दे देते हैं ओपन इमेज।
ये हमारा टेक्स्ट हो गया। इसी के साथ साथ हम लोग इसका बैकग्राउंड कलर, फोरग्राउंड कलर भी दे देते हैं। तो बी जी इक्वल टू इसका बैकग्राउंड कलर मैं देता हूँ ब्लू कलर में, यानी कि जो बटन का बैकग्राउंड कलर रहेगा वो किस कलर में रहेगा, तो मैं ब्लू कलर में करना चाहता हूँ, तो इसका नाम देता हूँ ब्लू। फोरग्राउंड हमें वाइट में चाहिए तो F G equal to string में लिख देता हूँ वाइट। इसी के साथ साथ हमें यहाँ पर इसका फॉन्ट भी देना होगा, तो मैं फॉन्ट दे देता हूँ फॉन्ट इक्वल टू, फॉन्ट आप किसी भी नाम का यूज़ कर सकते हैं, मैं यहाँ पर एरियल नाम का यूज़ कर लेता हूँ। साइज़ इसके मैं देता हूँ ट्वेल्व, इसको भी मैं कर देता हूँ बोल्ट में। इतना करने के बाद इसे मैं यहाँ पर प्लेस कर दूँगा ताकि हमारा विंडो के अंदर बटन शो होने लगे। प्लेस करने के लिए वेरिएबल का नाम लिखेंगे, open button dot place method का यूज़ करेंगे। एक्स मैं इसका देता हूँ sixty comma sorry X equal to Y equal to four hundred four hundred seventeen. Run कर लेता हूँ तो देखिए पहला यहाँ पर बटन हमारा बनकर तैयार हो गया। इसको मैं क्लिक करूँगा, देखिए कि ये क्लिक भी हो रहा है। तो पहला बटन हमारा सक्सेसफुली बनकर तैयार हो गया है। अब यहाँ पर एक ऑप्शन और भी डाल सकते हैं। अभी मेरा कर्सर की डिज़ाइन आप देख रहे हैं, ये जब बटन पे जा रही तो सेम है। तो अगर आप चाहते हैं कि जब आपका कर्सर बटन पे जाए तो इस कर्सर की डिज़ाइन चेंज हो जाए, तो उसके लिए क्या करना होगा, लास्ट में आना है, कॉमा लगा के कर्सर ऑप्शन देना है, कर्सर इक्वल टू और स्ट्रिंग के अंदर लिखना है हैंड टू, ये कर्सर का नाम होता है। अब देखिए क्या होता है। अभी देखिए मेरा कर्सर की स्टाइल ये है। अब मैं जैसे बटन पे लेके जाऊंगा तो जो कर्सर का डिज़ाइन है वो चेंज हो चुका है। तो कर्सर ऑप्शन देने से ये फ़ायदा होता है। इसी तरह हमें यहाँ पर सेम तीन बटन और बना लेने हैं। तो कुछ नहीं करना है, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। इसको मैंने कॉपी कर लिया। नेक्स्ट आना है, इसको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। थोड़ी थोड़ी यहाँ पर चीज़ें चेंज होगी और बाकी चीज़ सेम रहेगी। जैसे कि बटन का नाम चेंज होगा हर बार, बटन के वेरिएबल का नाम चेंज होगा, बैकग्राउंड कलर चेंज होगा और यहाँ पर फॉन्ट सेम रहेगा, कर्सर सेम रहेगा, एफ जी सेम रहेगा। तो देखिए मैं करके दिखाता हूँ। सबसे पहले बटन का नाम चेंज होगा। अभी हम लोग कौन सा बटन बना रहे हैं, सेव बटन। तो यहाँ पर इसका नाम दे देते हैं वेरिएबल का सेव बटन। नीचे भी चेंज करना होगा, सेव बटन। बटन का सबसे पहले नाम चेंज करना होगा। तो पहला बटन था हमारा ओपन करने के लिए ओपन इमेज, दूसरा बटन रहेगा हमारा सेव करने के लिए सेव इमेज, इसका नाम रहेगा सेव इमेज। बैकग्राउंड कलर मैं इसका चेंज कर देता हूँ, तो बैकग्राउंड कलर इसका मैं रख देता हूँ ग्रीन में कर देता हूँ। आप अपने हिसाब से मॉडिफाई भी इसको कर सकते हैं। फोरग्राउंड हमारा सेम रहेगा, फॉन्ट हमारा सेम रहेगा, कर्सर हमारा सेम रहेगा और बाकी चीज़ देखिए सारी चीज़ सेम है। अब यहाँ पर इसका चेंज क्या होगा, एक्स एक्सिस, यानी कि उसके सामने हमें पहले वाले बटन के सामने हमें रखना है। तो जो हमारा ये एक्स था सिक्सटी था, आपकी ये एक्स चेंज होकर हो जाएगा वन नाइन्टी।
मैं इसको रन करके देख लेता हूँ। वाई हमारा सेम रहेगा क्योंकि ये सेम लाइन में हमें रखना है एक ही जगह पे। तो देखिए दूसरा बटन भी हमारा बन के तैयार हो गया है। इसी तरह तीसरा बटन भी हम बना लेते हैं। पेस्ट कर दिया है। तीसरा बटन हमारा रहेगा हाइड के लिए। तो इसके वेरिएबल का नाम देते हैं हाइड बटन। हाइड बटन हो गया। नीचे भी चेंज कर देते हैं हाइड बटन। सबसे पहले इसका टेक्स्ट चेंज होगा, यानी कि बटन का नाम चेंज होगा। तो इसका नाम होगा हाइड इमेज। हाइड डाटा हो जाएगा क्योंकि हमें डाटा को हाइड करना है, इसके लिए बटन बन रहा है। तो यहाँ पर इसका सब सेम रहेगा, सिर्फ चेंज क्या होगा बैकग्राउंड कलर। तो बैकग्राउंड कलर मैं इसका कर देता हूँ रेड में। फोरग्राउंड सेम रहेगा, फॉन्ट सेम रहेगा, कर्सर सेम रहेगा। चेंज क्या होगा एक्स एक्सिस। तो एक्स एक्सिस इसका मैं हो जाए हो जाएगा थ्री एट्टी, थ्री एट्टी। रन करता हूँ तो देखिए हमारा तीसरा बटन भी बन गया। और लास्ट हमें चौथा बटन बनाना है शो डाटा के लिए। तो नेक्स्ट आएंगे, पेस्ट करेंगे, इसका नाम चेंज हो जाएगा शो बटन। नीचे आ गए शो बटन। बटन का टेक्स्ट चेंज हो जाएगा शो डाटा। इसका चेंज होगा बैकग्राउंड कलर। तो बैकग्राउंड कलर मैं इसका रख देता हूँ ऑरेंज। जी सेम रहेगा, फॉन्ट सेम रहेगा और इसका कर्सर भी सेम रहेगा। यहाँ पर हमें क्या करना है, एक्स एक्सिस चेंज कर देना है। तो एक्स इसका मैं रख देता हूँ five hundred ten, five ten. Run कर लेता हूँ। तो देखिए हमारा जो टूल है वो बनकर तैयार हो चुका है। अब इसके अब इसके अब मेन काम हमें क्या करना है, इन चारों बटन के फंक्शन पे काम करना है। यानी कि जब इन चारों बटन में से कोई एक बटन दबे तो उसके बैकग्राउंड तो उसके बैकएंड में फंक्शन काम करे। तो अब हम फाइनल क्या काम करने वाले हैं, बटन के फंक्शन बनाने वाले हैं। तो बटन के फंक्शन को बनाने के लिए हमें सबसे पहले सारे बटन्स के अंदर कमांड देने होते हैं। कमांड इसलिए देने होते हैं जब भी यूज़र किसी बटन पर क्लिक करे तो उसके बैकएंड में बटन का फंक्शन जो है वो रन हो जाए। तो सबसे पहले हम लोग ओपन इमेज बटन पे काम करेंगे। तो इसके लास्ट में आ जाते हैं ओपन इमेज बटन के लास्ट में आने के बाद कॉमा लगाएंगे और यहाँ पर कमांड ऑप्शन देंगे। कमांड इक्वल टू, अब जिस भी नाम से आपको फंक्शन बनाना है वो फंक्शन का नाम आपको यहाँ पर देना होगा। तो मैं यहाँ पर फंक्शन बनाऊंगा ओपन I M G नाम से। तो देखिए अभी के लिए ये एरर शो हो रहा है क्योंकि हमने इस नाम से फंक्शन नहीं बनाया है। तो सबसे ऊपर आ जाना है, फंक्शन हमें ऊपर ही आके बनाना होगा। ऊपर आ जाना है। यहाँ पर सबसे पहले मैं हेडिंग डाल, कमेंट डाल देता हूँ बटन फंक्शन।
तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे फंक्शन बनाएंगे def open I M G, open I M G. अभी मैं इसको पास कर देता हूँ ताकि एरर ना शो हो। तो देखिए मैं आपको समझा देता हूँ इसको ओपन करके। हम लोग देखिए क्या चाहते हैं, हम लोग चाहते हैं जब भी यूज़र ओपन इमेज बटन पर क्लिक करे तो सबसे पहले उसको फाइल डायलॉग ओपन होकर आ जाए, जिससे वो अपनी इमेज को सेलेक्ट कर पाए। तो हमें क्या करवाना है, सबसे पहले फाइल डायलॉग ओपन करवाना है। तो उसके लिए किंटर मॉड्यूल में से फाइल डायलॉग क्लास को इंपोर्ट करना होगा। तो ऊपर आके हमें लिखना होगा from tkinter import file dialog. ये किंटर मॉड्यूल में फाइल डायलॉग क्लास होता है, इसी की मदद से हमारा फाइल डायलॉग ओपन होगा। तो पास वाले को यहाँ से हटा देते हैं। सबसे पहले एक वेरिएबल का नाम हम यहाँ पे लिख लेते हैं। तो वेरिएबल का नाम लिख लेते हैं ओपन फाइल इक्वल टू, और ऊपर जो हम लोगों ने फाइल डायलॉग क्लास को इंपोर्ट किया था उसको यहाँ पर कॉल करेंगे। तो फाइल डायलॉग को यहाँ पर कॉल कर लेते हैं। अब इसके अंदर ask open file name function आता है, तो उसको भी यहाँ पर हमें यूज़ करना होगा। तो डॉट लगाना है, ask open file name function को यूज़ करना है। इसके अंदर हमें तीन पैरामीटर देने होंगे। पहला पैरामीटर है इनिशियल डायरेक्टरी, दूसरा पैरामीटर है टाइटल और तीसरा पैरामीटर है फाइल टाइप। तो जल्दी से तीनों पैरामीटर हम लोग यहाँ पर दे देते हैं। जिस तरीके से मैं दे रहा हूँ उसी सेम टाइप, उसी सेम तरीके से आप लोग को भी यहाँ पर कोडिंग लिखनी होगी। पहला पैरामीटर है इनिशियल डी आई आर, तो इसके अंदर इनिशियल डी आई आर, अब इक्वल टू करके यहाँ पर ओ एस मॉड्यूल को कॉल करना होगा। तो ओ एस मॉड्यूल को कॉल कर लेते हैं, डॉट लगाएंगे, इसके अंदर गेट सी डब्ल्यू डी फंक्शन होता है तो उसको भी हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर मेरा पहला पैरामीटर हो गया है, कॉमा लगाएंगे। अब दूसरा पैरामीटर लिखते हैं, तो एंटर हिट कर देता हूँ ताकि ये लाइन बहुत लंबी ना हो जाए। नीचे आकर दूसरा पैरामीटर लिखता हूँ। दूसरा पैरामीटर है टाइटल, टाइटल इक्वल टू, अब हम लोग यूज़र को दिखाने के लिए टाइटल लिखते हैं, तो स्ट्रिंग में हमें टाइटल लिखना होगा select file type, select file type, ये हमने दूसरा पैरामीटर दे दिया है। फिर स्ट्रिंग के बाहर आएंगे, कॉमा लगाएंगे, एंटर हिट करेंगे। अब तीसरा पैरामीटर देना है, तीसरा पैरामीटर फाइल टाइप देना है। फाइल टाइप यानी कि किस टाइप की आप image file सेलेक्ट करना चाहते हैं, जैसे कि जेपीजी हो, जेपीजी फाइल होता है, पीएनजी फाइल होता है या तो टीएक्सटी फाइल होता है। तो तीनों फाइल हम यहाँ पर देंगे फाइल टाइप्स के अंदर। फाइल टाइप्स इक्वल टू, अब यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर आपको यहाँ पर देने होंगे। तो यहाँ पर स्ट्रिंग में आपको लिखना होगा, जैसे मैं लिख रहा हूँ वैसे ही आपको भी लिखना है। स्ट्रिंग के अंदर आपको लिखना है पीएनजी फाइल, फिर स्ट्रिंग के बाहर आइए, कॉमा लगाइए, फिर स्ट्रिंग लगाइए। अब स्ट्रिंग के अंदर लिखिए स्टार डॉट पी एन जी, ये हमारा पहला हो गया। ब्रैकेट के बाहर आएंगे, कॉमा लगाएंगे। अब सेकंड यहाँ पे फाइल टाइप दे देते हैं जेपीजी के लिए। तो जैसे हमने पीएनजी के लिए दिया था उसी तरह हमने उसको भी देंगे। तो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, कॉमा के बाहर आऊँगा, पेस्ट कर दूंगा। अब इसको यहाँ से पीएनजी की जगह जेपीजी हो जाएगा और स्टार डॉट जेपीजी हो जाएगा।
ये हमारा दूसरा यहाँ पे हो गया ऑप्शन। अब थर्ड ऑप्शन देते हैं, कॉमा लगाएंगे। थर्ड ऑप्शन हमारा रहेगा ऑल फाइल, तो यहाँ पर स्ट्रिंग के अंदर लिखेंगे ऑल फाइल, स्ट्रिंग के बाहर आएंगे, इसको मैं नेक्स्ट टाइम में कर देता हूँ, नहीं तो ये लंबा हो जा रहा है। ऑल फाइल्स हो गया, स्ट्रिंग के बाहर आएंगे, कॉमा लगाएंगे, फिर स्ट्रिंग के अंदर लिखेंगे स्टार डॉट टी एक्स टी, यानी कि पहला हो गया पीएनजी फाइल के लिए, दूसरा हो गया जेपीजी फाइल के लिए और तीसरा हो गया ऑल फाइल के लिए, यानी कि टीएक्सटी फाइल के लिए। तो हमने यहाँ पे फाइल डायलॉग को ओपन करवा लिया है। अब फाइल डायलॉग को ओपन करवाने के बाद हमें क्या करना होगा, यूज़र से इमेज को सिलेक्ट करवाना होगा। तो उसके लिए देखिए यहाँ पर नेक्स्ट आ जाएंगे। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, इमेज को सिलेक्ट करवा रहे हैं, तो वेरिएबल का नाम ले लेते हैं I M G equal to, अब यहाँ पर इमेज क्लास को कॉल करेंगे जो हमने पिल मॉड्यूल में से इंपोर्ट किया था। यहाँ से पिल मॉड्यूल में से हमने इमेज क्लास को इंपोर्ट किया था, अब इसका यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे इमेज, अब डॉट करके ओपन फंक्शन का यूज़ करेंगे, डॉट ओपन, ओपन फंक्शन का यूज़ करेंगे। अब इसके अंदर हम लोगों ने जहाँ पर फाइल डायलॉग ओपन करवाया था उसके वेरिएबल का नाम देंगे ओपन फंक्शन के अंदर, तो वेरिएबल का नाम था ओपन फाइल। इतना करने के बाद नेक्स्ट लाइन में आएंगे, फिर से वेरिएबल का नाम लिखेंगे, सेम वेरिएबल का नाम I M G equal to, अब हम लोग यहाँ पर इमेज टी के क्लास को कॉल करेंगे, तो इमेज टी के क्लास को हम लोग यहाँ पर कॉल कर लेते हैं, डॉट लगाएंगे, इसके अंदर फोटो इमेज फंक्शन होता है उसको यूज़ करेंगे। अब इसके अंदर इस वेरिएबल का नाम देंगे जहाँ पर हम लोगों ने ये इमेज को ओपन करवाया है, तो वेरिएबल का नाम है I am जी। तो दो काम हम लोगों ने यहाँ पर कर लिया, पहला फाइल डायलॉग ओपन करवाएंगे, फिर इमेज को सिलेक्ट करवाएंगे। इमेज को सिलेक्ट करवाने के बाद हमें टूल के अंदर इमेज को शो करवाना है, यानी कि जहाँ जहाँ पर हमने फ्रेम बनाया था उसके अंदर इमेज को शो करवाना है। तो उसके लिए देखिए जो हमने फ्रेम बनाया था लेबल फ्रेम, यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ नीचे। फ्रेम के बाद हमने यहाँ पर फ्रेम वन है, ये फ्रेम वन के बाद हमने यहाँ पर लेबल फ्रेम बनाया था ना, तो इस वेरिएबल का नाम हमें यहाँ पर यूज़ करना होगा। तो एल एफ वन वेरिएबल का नाम है, डॉट लगाएंगे और कॉन्फ़िगर फंक्शन का हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे। इसके अंदर ऑप्शन होता है इमेज, तो इमेज इक्वल टू और वेरिएबल का नाम देंगे जहाँ पर हम लोगों ने इमेज को ओपन कराया है, तो वेरिएबल का नाम है I am G, variable का नाम दे दिया है। फिर से नेक्स्ट आएंगे, ये हमारी लास्ट लाइन होगी। फिर से हम यहाँ पर एल एफ वन यानी कि वेरिएबल का नाम लिखेंगे, डॉट लगाएंगे और इमेज इक्वल टू यहाँ पर लिखना है I am जी। तो यहाँ पर हमारा पहला फंक्शन बनकर तैयार हो चुका है। यहाँ पर एक काम और कर लीजिएगा, फंक्शन के नीचे आइएगा, जो ओपन फाइल आप लोगों ने वेरिएबल बनाया है इसको ग्लोबल वैल्यू में रखिएगा। तो यहाँ पर मैं ग्लोबल में रख लेता हूँ, ग्लोबल ओपन फाइल।
तो मैं पहला वाला फंक्शन यहाँ पे यूज़ करके आपको दिखा देता हूँ, बटन हमारा बन के तैयार हो चुका है। देखिए इस पर मैं जैसे ही क्लिक करूँगा तो फाइल डायलॉग हमारा ओपन होकर आ गया है। अब इमेज सेलेक्ट करने के लिए मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर हमने तीन ऑप्शन दिया था फाइल टाइप्स में, देखिए यहाँ पर आ रहा है PNG file, JPG file, alt file. तो इमेज को देखिए सेलेक्ट जैसे मैं करूँगा तो इमेज यहाँ पर देखिए आ गई है। तो पहला बटन हमारा सक्सेसफुली बनकर तैयार हो गया है। अब सेकंड बटन हम लोग बनाएंगे। सेकंड बटन हमारा कौन सा था? सेकंड बटन था हमारा शो, नहीं सेकंड बटन था सेव बटन। तो सेव बटन से पहले हम लोग हाइड बटन बनाएंगे, क्योंकि इमेज सेलेक्ट करने के बाद यूज़र पहले टेक्स्ट को हाइड करेगा फिर इमेज को सेव करेगा। तो दूसरा फंक्शन हम लोग बनाएंगे हाइड बटन के लिए। तो यहाँ पर मैं हाइड बटन के अंदर आ जाता हूँ, कॉमा लगाऊंगा और ऑप्शन दे देता हूँ कमांड। फिर से यहाँ पर फंक्शन का नाम देना होगा, जिस भी नाम से आपको फंक्शन बनाना है। तो फंक्शन का मैं नाम दे देता हूँ हाइड। ऊपर आ जाना है। पहला फंक्शन हमारा बनकर तैयार हो गया है। दूसरा फंक्शन बना लेते हैं, डेफ हाइड। यहाँ पर हम लोग हाइड डाटा बटन पे काम कर रहे हैं। तो सबसे पहला काम हमें क्या करना होगा, जो यूज़र अपना सीक्रेट मैसेज एंटर किया है फ्रेम टू में, उसकी इंफॉर्मेशन को हमें फेच करना है, यानी कि जो भी वो मैसेज डाला है उसकी मैसेज को हम लोगों को पता करना है। तो पता करने के लिए क्या करना होगा, देखिए सबसे पहले एक वेरिएबल बना लेते हैं एम एस जी, यानी कि मैसेज इक्वल टू, अब यहाँ पर हम लोग उस टेक्स्ट जो विजिट हम लोग यूज़ किए थे उसके वेरिएबल को यूज़ करेंगे। तो देखिए फ्रेम टू कहाँ पर हम लोगों ने बनाया, ये बनाया है। फ्रेम टू के अंदर ये टेक्स्ट वाला विजिट बनाया था, इसके वेरिएबल का नाम है टेक्स्ट वन। इसको यहाँ से कॉपी करके ऊपर यूज़ करेंगे। इसी की मदद से हमें क्या होगा, जो भी सीक्रेट मैसेज एंटर होगा वो हमें पता चल जाएगा। डॉट लगाएंगे और यहाँ पर गेट फंक्शन का यूज़ करेंगे। गेट फंक्शन से क्या होगा, जो भी यूज़र मैसेज को एंटर करेगा वो गेट फंक्शन क्या करेगा, उसको फेच कर लेगा उसकी इंफॉर्मेशन को। यहाँ पर एक पैरामीटर देना होता है one point zero comma end, यानी कि हम इसमें क्या बता रहे हैं कि शुरू से आखिरी तक जो भी मैसेज एंटर हुआ है टेक्स्ट में वो सारा फेच करके हमें बता दो। यहाँ पर हम लोगों ने मैसेज को फेच कर लिया है। अब नेक्स्ट लाइन में क्या करेंगे, उस मैसेज को इमेज के अंदर हाइड करवाएंगे। तो हाइड करवाने के लिए देखिए क्या करना होगा, वेरिएबल का नाम लिख देते हैं हाइड एम एच जी, यानी कि हाइड मैसेज इक्वल टू, अब यहाँ पर हम लोगों ने जहाँ पर देखिए ये स्टीग्नो मॉड्यूल में से एल एस बी क्लास को इंपोर्ट किया था, अब इसका यूज़ करेंगे, यही हमारा मेन मॉड्यूल है। यहाँ पर एल एस बी मॉड्यूल को यूज़ करेंगे, डॉट लगाएंगे, इसके अंदर हाइड फंक्शन होता है, तो हाइड फंक्शन का हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे। अब देखिए यहाँ पर देना होगा एस टी आर स्ट्रिंग में, अब यहाँ पर इसको इस फाइल का नाम देना होगा, जहाँ पर हम लोगों ने फाइल डायलॉग ओपन करवाया था इस वेरिएबल का नाम देना होगा इसके अंदर। तो वेरिएबल का नाम है ओपन फाइल।
ओपन फ़ाइल, ये हो गया। अब ब्रैकेट के बाहर आना है, कॉमा लगाना है। अब इस वेरिएबल का नाम देना है जहाँ पर हम लोगों ने मैसेज को फेच किया है। तो वेरिएबल का नाम है एम एस जी, तो यहाँ पर दे देंगे वेरिएबल का नाम एम एस जी। तो यहाँ पर हम हम लोग का जो है सेकंड बटन भी बनकर तैयार हो गया। दो लाइन में देखिए हमारा सेकंड बटन भी बन गया है। यहाँ पर एक काम और कर लेना है आपको, जो हाइड मैसेज नाम का वेरिएबल बनाया है इसको भी ग्लोबल वैल्यू में रख लेना है। तो ग्लोबल वैल्यू में इसको रख लेंगे हाइड एम एस जी। तो सेकंड वाला भी हमारा फंक्शन बनकर तैयार हो गया, यानी कि सेकंड बटन भी हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो दो बटन हम लोगों ने बना लिया। पहला क्या करेंगे, इमेज को सिलेक्ट करवाएंगे, फिर जो भी सीक्रेट मैसेज है उसको इमेज के अंदर हाइड करवाएंगे। हाइड करवाने के बाद क्या करेंगे, मैं उस इमेज को सेव कराएंगे। तो देखिए अब यानी कि अब सेकंड बटन पे, थर्ड बटन पे हमें काम करना है। थर्ड बटन हमारा रहेगा सेव बटन वाला। तो इसके अंदर भी हम कमांड दे देते हैं, कॉमा कमांड। तो फंक्शन का नाम देते हैं सेव I M G. Function का नाम आप कुछ भी दे सकते हैं, मैं अपने हिसाब से दे रहा हूँ, आप अपने हिसाब से दे सकते हैं। सेव I am जी हो गया। अब सेकंड फंक्शन के नीचे आएंगे, थर्ड फंक्शन बनाएंगे सेव I am जी। यानी कि अब हम लोग क्या करा रहे हैं, जो इमेज के अंदर मैसेज हाइड हो चुका है उसको सेव करवा रहे हैं इमेज को। तो यहाँ पर नेक्स्ट आ जाएंगे। तो सबसे देखिए ये वाला जो वेरिएबल हमने लिखा था जहाँ पर हम लोगों ने मैसेज को हाइड करवाया था, इसी वेरिएबल का फिर से हमें यहाँ पर यूज़ करना होगा। तो हमें यहाँ पर लिखना होगा हाइड मैसेज, यानी कि वेरिएबल का नाम लिखना होगा एम एस जी डॉट और सेव फंक्शन का यहाँ पर यूज़ करना है, जिससे हमारी इमेज जो है वो सेव हो जाएगी। और यहाँ पर किस नाम से हमारी image file सेव होगी वो स्ट्रिंग के अंदर हमें यहाँ पर दे देना है, कुछ भी नाम आप दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पर नाम देता हूँ secret file dot P N G. तो यहाँ पर इस नाम से हमारी image file सेव हो जाएगी। तो यहाँ पर हमारा देखिए तीसरा बटन भी बनकर तैयार हो गया है। अब हम लोग लास्ट बटन पे काम करेंगे, यानी कि शो बटन पे, शो डाटा बटन पे काम करेंगे, इस बटन पे। तो इस बटन पे भी हम लोग एक बार मैं आपको यहाँ पर एक बार रन करके दिखा देता हूँ, नहीं तो आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। तीन बटन हम लोग बना चुके हैं, चौथे बटन पे काम करना है। तो यहाँ पर एक बार यूज़ करके मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले इमेज को यहाँ पर लाना होगा फ्रेम के अंदर, तो ओपन इमेज बटन पे क्लिक करेंगे, फाइल डायलॉग ओपन हो गया है। अब किसी भी इमेज को हम लोग सेलेक्ट कर सकते हैं, किसी भी इमेज को। तो मान लीजिए मैं ये वाला इमेज सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब नेक्स्ट आके हम यहाँ पर सीक्रेट मैसेज दे देते हैं। तो सीक्रेट में मैसेज देता हूँ आई लव यू. तो ये हमने सीक्रेट मैसेज दे दिया है। तो अब हमें क्या करना है, इस इमेज के अंदर इस मैसेज को हाइड करवाना है। तो हाइड डाटा बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारा मैसेज हाइड हो चुका है। अब लास्ट में क्या करेंगे, सेव कर देंगे। अब देखिएगा जैसे मैं सेव इमेज पे क्लिक करूंगा, देखिएगा मैं सेव इमेज पे क्लिक कर दिया हूँ, टूल को अपने क्लोज कर दिया हूँ। इसको मैं ओपन करता हूँ तो देखिए यहाँ पर हमारा secret file dot P N G नाम से हमारी एक इमेज बन चुकी है, जी जो हमने ऊपर नाम दिया था यहाँ पर सेव, सेव फंक्शन के अंदर।
मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए सेव फंक्शन के अंदर हमने ये नाम दिया था save file dot P N G, इसी नाम से देखिए फाइल यहाँ पर बन चुकी है। ये देखिए, अब इसको रीड करवाने के लिए हमें क्या करना होगा, शो डाटा बटन पे काम करना होगा। तो मैं फाइनली इसको यूज़ करके आपको दिखाऊंगा। लास्ट हमारा है शो डाटा बटन, तो इसके अंदर भी हम कमांड दे देते हैं, कॉमा कमांड, फंक्शन का नाम दे दिया शो। अब सबसे ऊपर आ जाएंगे, थर्ड फंक्शन के नीचे आएंगे और चौथा फंक्शन हम लोग बनाएंगे शो। यानी कि हम लोग अब क्या कर रहे हैं, जो भी इमेज के अंदर सीक्रेट मैसेज छुपा हुआ है उसको हम लोग यहाँ पर अपने टूल की मदद से रीड करने वाले हैं। तो कैसे रीड करेंगे, बहुत ही आसान है, ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पर एक वेरिएबल बना लेते हैं शो एम एस जी नाम से, शो एम एस जी नाम से वेरिएबल बनाते हैं। अब जैसे हम लोगों ने यहाँ पर देखिए हाइड फंक्शन में ये देखिए L S B dot hide function का यूज़ किया था, तो सेम तरीके से एल एस बी क्लास को कॉल करेंगे, डॉट लगाएंगे। अब हाइड की जगह यहाँ पे रिवील करेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पर मैसेज को रिवील करवाना है, रीड करना है। तो यहाँ पर रिवील फंक्शन का यूज़ करेंगे और यहाँ पर ओपन फाइल वेरिएबल का नाम देंगे, जहाँ पर हम लोगों ने फाइल डायलॉग को ओपन करवाया था। तो देखिए यहाँ पर ओपन फाइल का नाम देंगे, ओपन फाइल। शो फंक्शन और हाइड फंक्शन में खाली इतना डिफरेंस है। यहाँ पर हम लोगों ने हाइड में हाइड फंक्शन का यूज़ किया था और यहाँ पर शो फंक्शन के अंदर रिवील फंक्शन का हम लोगों ने यहाँ पर यूज़ किया है। अब इसके बाद क्या करेंगे, जो भी जो भी वहाँ टेक्स्ट लिखा हुआ है उसको डिलीट करवाएंगे और जो इमेज के अंदर सीक्रेट मैसेज है उसको शो करवाएंगे। तो पहले मैसेज को डिलीट करवाते हैं। तो सबसे पहले जो टेक्स्ट विजिट हमने बनाया था उसके वेरिएबल को यूज़ करना है, टेक्स्ट वन डॉट लगाएंगे और यहाँ पर डिलीट फंक्शन का यूज़ करेंगे। डिलीट फंक्शन का यूज़ करेंगे, इसके अंदर सेम पैरामीटर देंगे 1.0 कॉमा एंड, यानी कि स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जितने भी टेक्स्ट हैं वो डिलीट हो जाएं और जो इमेज के अंदर टेक्स्ट है उसको रिवील कर दो। तो देखिए फिर से वेरिएबल का नाम लिखेंगे टेक्स्ट वन डॉट और यहाँ पे इंसर्ट फंक्शन का यूज़ करेंगे। इसके अंदर पैरामीटर देंगे end comma show message. Show message आप समझे ये वाला, यहाँ पर हमने मैसेज को रिवील करवाया, इस वेरिएबल का नाम देना है तो एम एच जी। तो यहाँ पर हमारा पूरा टूल बनकर तैयार हो गया है, सिर्फ एक चीज़ बची है कंडीशन देना। तो पहले मैं यहाँ पर आपको एक बार रन करके दिखा देता हूँ, फिर कंडीशन पे हम लोग काम करेंगे। तो अब मैं इसको रन करता हूँ। देखिए अब हमारा सारा यहाँ पर टूल बनकर तैयार हो गया, सिर्फ एक कंडीशन देनी बाकी है यहाँ पे। तो यहाँ पर ओपन इमेज पर क्लिक करूँगा, एक इमेज सेलेक्ट कर लेता हूँ। देखिए ये वाली इमेज हमारी पहले से, चलिए इमेज हम लोगों ने क्या कर लिया था, हाइड तो करवा लिया था मैसेज को, अब हम लोग रीड करते हैं डायरेक्ट। तो इसको मैं पहले सेलेक्ट कर लेता हूँ जिसके अंदर मैसेज हमारा हाइड है। अब इसको रीड करने के लिए क्या करेंगे, शो डाटा बटन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे इस बटन पे क्लिक किए, देखिए इस इमेज के अंदर जो भी सीक्रेट मैसेज था वो हमारे सामने आ चुका है। तो उम्मीद है आप लोगों को ये टूल समझ में आ रहा होगा। अब हम लोग लास्ट काम क्या करने वाले हैं, इस कंडीशन पे काम करेंगे, यानी कि ये हाइड डाटा और शो डाटा तब काम करे जब हमारा सीक्रेट की एंटर्ड हो। तो ऊपर आ जाते हैं हम लोग हाइड फंक्शन के अंदर। अब देखिए हाइड फंक्शन के अंदर हमारा तीन टाइप की कंडीशन यूज़ होगी। पहली कंडीशन होगी जब यूज़र सही पासवर्ड एंटर करेगा, दूसरी कंडीशन होगी जब यूज़र गलत पासवर्ड एंटर करेगा, और तीसरी कंडीशन होगी जब यूज़र कुछ भी पासवर्ड एंटर नहीं करेगा। तो टोटल तीन टाइप की कंडीशन यहाँ पर यूज़ होगी और यहाँ पर इफ एल्स कंडीशन का हम लोग यूज़ करेंगे। तो उससे पहले हम लोग सबसे पहले किंटर मॉड्यूल में से messagebox को इंपोर्ट कर लेते हैं। तो फाइल डायलॉग के बगल में कॉमा लगाना है, यहाँ पे messagebox फंक्शन को यूज़ कर लेना है। messagebox फंक्शन क्या करता है, यूज़र को पॉपअप मैसेज दिखाता है। तो देखिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा, ये पता करना होगा कि यूज़र ने पासवर्ड एंटर सही किया है कि नहीं किया है, कि मतलब जो भी पासवर्ड एंटर किया है वो सही है कि गलत है, उसकी इंफॉर्मेशन को हम लोग को पता करना होगा। तो हम लोग यहाँ पर नीचे एंट्री विजिट पे आ जाएंगे। यहाँ पर हम लोगों ने जहाँ एंट्री विजिट बनाई थी इसके अंदर हम लोगों को टेक्स्ट वेरिएबल ऑप्शन देना होगा, जिससे हमें ये पता चलेगा कि यूज़र ने क्या पासवर्ड एंटर किया है। तो टेक्स्ट वेरिएबल हम दे देते हैं, टेक्स्ट वेरिएबल इक्वल टू, और यहाँ पे एक नाम देते हैं कोड। अब इसी नाम को हम लोग स्ट्रिंग वॉर फंक्शन के अंदर रखना होगा। तो code equal to string var function के अंदर हम लोगों को रख लेना है। इससे क्या मदद हम लोगों को मिलेगी, जो भी यूज़र एंट्री विजिट के अंदर पासवर्ड एंटर करेगा वो हम लोग को फेच करके हम लोगों को मिल जाएगा। कैसे मिलेगा देखिए, अब हम लोग हाइड फंक्शन के अंदर आ जाते हैं, ग्लोबल के नीचे आएंगे। अब यहाँ पर हम लोग इफ एलिफ एल्स कंडीशन का यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग पासवर्ड चेक करेंगे कि पासवर्ड डला है कि नहीं डला है, गलत है कि सही है, वो जो भी है वो चेक करेंगे। यहाँ पर एक वेरिएबल बनाते हैं पासवर्ड नाम से, पासवर्ड इक्वल टू। अब यहाँ पर सबसे पहले हम लोग पता कर रहे हैं कि पासवर्ड क्या डला है। तो पता करने के लिए हम लोग को टेक्स्ट वेरिएबल का नाम लिखना है, कोड डॉट गेट फंक्शन का यूज़ करना है। इससे ये होगा जो भी एंट्री विजिट में एंटर होगा वो हमें यहाँ पर पता चल जाएगा। अब देखिए यहाँ पर इफ कंडीशन का यूज़ करेंगे, इफ पासवर्ड, यानी कि अब हम लोग यहाँ पर बता रहे हैं कि अगर पासवर्ड सही है तो, तो if password double equal to और स्ट्रिंग के अंदर जो भी आपको पासवर्ड रखना है आप रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर सिंपल पासवर्ड वन टू थ्री फोर रखता हूँ, डबल कोलन एंटर हिट किया। अब हम यहाँ पर इफ कंडीशन के अंदर आ गए हैं कि अगर पासवर्ड वन टू थ्री फोर है तब ये फंक्शन काम करे, यानी कि अगर पासवर्ड सही है तब ये सारा फंक्शन काम करे, वरना कोई फंक्शन काम ना करे। अब यहाँ पर देखिए एक कंडीशन हमारी हो गई है कि अगर पासवर्ड सही है तो ये फंक्शन काम करे। अब दूसरी कंडीशन पे आ जाते हैं कि अगर पासवर्ड नहीं डला है तो क्या दिखाना है। तो यहाँ पे एलिफ कंडीशन का यूज़ करेंगे, एलिफ Password double equal to empty string, यानी कि अब हम लोग क्या बता रहे हैं कि अगर पासवर्ड नहीं डला है तो उसको क्या हम लोग बताएंगे। तो एंटर हिट करेंगे, नीचे आ जाएंगे, messagebox फंक्शन को हम लोग यहाँ पर कॉल करेंगे, डॉट लगाएंगे। इसके अंदर बहुत सारे फंक्शन होते हैं, तो हमें यहाँ पर एरर शो दिखाना है, तो यहाँ पर शो एरर फंक्शन का यूज़ करेंगे। शो एरर फंक्शन के अंदर दो पैरामीटर देने होते हैं, पहला टाइटल, दूसरा मैसेज। तो स्ट्रिंग के अंदर टाइटल देना है, तो एरर दे देते हैं टाइटल, स्ट्रिंग के बाहर आएंगे, कॉमा लगाएंगे, फिर स्ट्रिंग के अंदर मैसेज देना है। तो यहाँ पर मैं मैसेज देता हूँ प्लीज़ एंटर सीक्रेट की, जो भी आपको मैसेज देना होगा आप दे सकते हैं। तो यहाँ पर मैसेज देता हूँ please enter secret key, please enter secret key. तो यहाँ पर दूसरी कंडीशन भी हमारी हो गई है। तीसरी कंडीशन में हम लोग एल्स कंडीशन का यूज़ करेंगे, एल्स कंडीशन यानी कि अगर पासवर्ड गलत है तो उसको क्या दिखाना है। तो यहाँ पर तीसरी कंडीशन का यूज़ करेंगे, message box dot show error. अब यहाँ पर फिर से टाइटल और मैसेज देना है, तो टाइटल हम यहाँ पर देते हैं एरर। टाइटल आप यहाँ पर दे सकते हैं, रॉन्ग पासवर्ड भी दे सकते हैं, रॉन्ग सीक्रेट की भी दे सकते हैं। यहाँ पर मैं मैसेज में दे देता हूँ, तो मैसेज में दे देता हूँ रॉन्ग सीक्रेट की। यहाँ पर मैंने देखिए तीनों कंडीशन यहाँ पर मैंने दे दी है। इतना करने के बाद अगर यहाँ पर जो सीक्रेट की है वो गलत है, तो जो भी सीक्रेट की एंटर्ड हुई है उसको क्लियर करने के लिए यहाँ पर हम एक चीज़ और कर लेते हैं, code dot set. Set function का हम लोग यहाँ पर यूज़ के लिए सेट फंक्शन के अंदर एम्प्टी स्ट्रिंग दे देंगे, यानी कि जो भी सीक्रेट की अगर गलत एंटर्ड हुई है तो उसको वो साफ कर दे। यहाँ पर मैं एक बार आपको यूज़ करके दिखाता हूँ। इसको रन किया मैंने, इमेज सेलेक्ट करता हूँ सबसे पहले, तो इमेज सेलेक्ट कर लेता हूँ ये वाली। अब यहाँ पर मैं सबसे पहले कोई भी ऐसे टेक्स्ट समझ लीजिए सीक्रेट मैसेज मैंने यहाँ पर एंटर कर दिया। अब मुझे क्या करना है, डाटा को हाइड करना है। तो मैं डायरेक्टली अगर इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर दिखा रहा है please select the secret key, यानी कि दूसरा वाला एलिफ वाला हमारा कंडीशन काम किया, तो ओके कर दिया। अब देखिए पहला यहाँ पर लास्ट वाला एल्स वाली कंडीशन काम करवाते हैं। यहाँ पर मैं सही की जगह गलत पासवर्ड डाल देता हूँ। अब फिर से हाइड डाटा पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर दिखा रहा है रॉन्ग सीक्रेट की, ओके हो गया। अब यहाँ पर अगर मैं सही डाल देता हूँ वन टू थ्री फोर जो कि हमने पासवर्ड दिया था, और इसको हाइड करूँगा तो यहाँ पर देखिए कोई भी एरर नहीं शो हुआ, यानी कि मे-, मेरा मैसेज इमेज के अंदर हाइड हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए एक और चीज़ हम लोग यहाँ पर कर सकते हैं कि जब हमारा मैसेज सक्सेसफुली काम कर जाए तो उसके लिए एक और मैसेज यहाँ पर बॉक्स दिखा देते हैं। तो message box dot show info आपकी यूज़ करेंगे। शो इन्फो के अंदर भी दो पैरामीटर देने होते हैं, पहला टाइटल दूसरा मैसेज। तो यहाँ पर टाइटल देते हैं सक्सेस, तो यहाँ पर हम लोग किस पे काम कर रहे हैं आप समझ सकते हैं कि जब हमारा पासवर्ड अगर सही रहेगा तो उसको लास्ट में ऑप्शन दिखा देंगे message box कि आपका जो सीक्रेट मैसेज है वो सक्सेसफुली सेव हो चुका है। कॉमा करेंगे, अब यहाँ पर हम लोग मैसेज दिखाएंगे तो योर मैसेज इज सक्सेसफुली लिख लेता हूँ मैं, your message is successfully successfully hidden in a image. जो भी आपको मैसेज दिखाना होगा आप लोग यहाँ पर दिखा सकते हैं। Your message is successfully hidden in a image, please save your image, please save your image. यहाँ पर मैं एक बार और कर रन करके आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले इमेज को सेलेक्ट कर लेता हूँ एक तो इस इमेज को मैंने सेलेक्ट कर लिया, यहाँ पर कोई भी सीक्रेट डाटा दे दिया मैंने। यहाँ पे हाइड करूँगा तो कह रहा है सीक्रेट की एंटर करो। सीक्रेट की अगर मैंने गलत कर दिया तो यहाँ पर दिखाएगा रॉन्ग सीक्रेट की, वन टू थ्री फोर, सही सीक्रेट की मैंने डाल दिया। तो हाइड कर रहा हूँ तो देखिए अब यहाँ पर दिखा रहा है your message is successfully hidden in a image, please save your image. यानी कि ये कह रहा है इमेज के अंदर ये सीक्रेट की स्टोर हो चुका है, अब इस इमेज को सेव कर लीजिए। तो अब सेव इमेज के अंदर भी एक हम लोग message box डाल लेते हैं कि अभी देखिए मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ तो इमेज तो सेव हो जा रही है, लेकिन यहाँ पे पॉपअप मैसेज नहीं दिखा रहा। तो थोड़ा टूल को अच्छा दिखाने के लिए हम लोग ये काम कर रहे हैं। तो सेव इमेज के अंदर भी हम लोग यहाँ पे एक message box डाल देते हैं, यानी कि जब हमारी इमेज सेव हो जाए तो यहाँ पर हमें पॉपअप मैसेज दिखाई दे। तो शो इन्फो में दिखा देते हैं, टाइटल दे देते हैं सेव्ड, और फिर स्ट्रिंग के अंदर हम लोग यहाँ पे मैसेज दिखा देंगे image has been successfully saved. तो image has been successfully saved, यहाँ पर हम लोगों ने ये मैसेज दिखा दिया। इससे क्या होगा, हमारा टूल और भी देखने में अच्छा लिखेगा। अब देखिए जो हम लोगों ने यहाँ पे कंडीशन लगाई वही सेम हम लोग यहाँ पर शो फंक्शन के अंदर भी यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले इफ़ कंडीशन का यूज़ कर लेते हैं। इफ़ पासवर्ड, इसको कॉपी करके यहाँ पे नीचे आ जाते हैं और ये दोनों चीज़ कॉपी करना होगा। कॉपी करके यहाँ पर देखिए शो वाले में आ जाएंगे, नीचे आएंगे, इसको यहाँ पर पेस्ट कर दिया और इन, इन सबको हमने इफ़ कंडीशन के अंदर लाना है, यानी कि अगर पासवर्ड सही है तब ये फंक्शन नीचे का काम करे, नहीं तो वरना ना काम करे। फिर इसके नीचे आ जाएंगे। आप शो डाटा का भी पासवर्ड अलग कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि दोनों का पासवर्ड सेम रहे, अलग भी कर सकते हैं। तब यहाँ पर इफ़ एलिफ, एलिफ और एल्स कंडीशन भी यूज़ करना है, तो सेम रहेगा हमारा ये। इसको सीधा कॉपी करके नीचे पेस्ट कर देना है।
तो यहाँ पर फाइनली हमारा प्रोजेक्ट जो है कंप्लीट हो चुका है। अब मैं यहाँ पे लास्ट एक बार फाइनली रन करके आपको दिखा देता हूँ। तो मैं इसको रन करता हूँ। इमेज यहाँ पर हमारा टूल ओपन हो गया है। सबसे पहले इमेज हमको ओपन करना होगा। तो आपकी मैं इमेज के अंदर जो हिडन मैसेज है उसको रीड करता हूँ। तो यहाँ पर हमारा दो मैसेज यहाँ पर, दो इमेज यहाँ पर सेव हुई है। अब की मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ इसको। चलिए मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब अगर मुझे शो करना है इसके अंदर का सीक्रेट मैसेज तो देखिए डायरेक्टली मैं इस पर क्लिक करूँगा तो बताएगा प्लीज़ एंटर सीक्रेट की। ओके किया, गलत सीक्रेट की डाल देता हूँ, फिर करता हूँ इस पर क्लिक तो कह रहा है रॉन्ग सीक्रेट की। अब जैसे ओके करूँगा देखिए यहाँ पर क्लियर हो जाएगा सारा चीज़। मैंने ओके किया, यहाँ से सारा चीज़ साफ़ हो गया। अब मैं सही सीक्रेट की डाल देता हूँ one two three four. Show data पे क्लिक करूँगा, देखिए इसके अंदर का जो भी हिडन मैसेज है वो हमें शो हो गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो टूल है वो सक्सेसफुली काम कर रहा है। इसी तरह हम लोग देखिए फिर से मैं इसको रन करता हूँ। इसी तरह हम लोग इमेज के अंदर मैसेज को हाइड करेंगे। मैंने वाली इमेज को सेलेक्ट कर लिया है। अभी बगल में सीक्रेट की डाल देता हूँ। यहाँ पर मैंने सीक्रेट मैसेज डाल दिया है। अब इसको मुझे हाइड करना है तो मैं डायरेक्टली इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर बता रहा है प्लीज़ एंटर सीक्रेट की। सीक्रेट की अगर गलत डालूंगा तब भी ये कहेगा रॉन्ग सीक्रेट की। अब मैं सही डाल देता हूँ वन टू थ्री फोर। अब जैसे इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर मुझे दिखाएगा your message is successfully hidden in a image, please save your image. Okay मैंने किया और यहाँ पर सेव इमेज पर जैसे क्लिक किया तो यहाँ पर बता रहा है image has been successfully saved. अब देख लेते हैं हमारी इमेज सेव हुई है कि नहीं हुई है। यहाँ पर देखिए secret file dot P N G नाम से हमारी ये इमेज सेव हो चुकी है। एक बार और यहाँ पर मैं रीड करके आपको दिखा देता हूँ। ओपन किया, इमेज ये वाली देखिए यही वाली सेव किया था हमने, इसको ओपन कर लेता हूँ, सीक्रेट की डाल देता हूँ वन टू थ्री फोर और शो डाटा पे क्लिक करता हूँ तो देखिए हमारा सीक्रेट मैसेज यहाँ पर शो हो चुका है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह इंटरेस्टिंग Python projects आपके सामने लाता रहूँगा। टिल then good bye, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.